यदि हम सतभक्ति नहीं करेंगे, धर्म पुण्य नहीं करेंगे, जैसे अब बिजली गिर गई है प्रत्येक धर्म में मांस खान की, शराब पीने की, हुक्का बीड़ी सिगरेट पीने की, तो ये यह साइंस के डालड़ा होगी आपके, जब ये कर्म बिगड़ जाएंगे, वर्षा होनी बंद हो जाएगी और भूखे मरेंगे, ये जहाज भी खड़े खड़े जरेंगे। अरे ये कौन देखेगा टीवी ने, जब बिरान माटी हो जाएगी प्राणी की। इसका उद्देश्य केवल यही है कि परमात्मा अपने बच्चों को अपनी, अपना परिचय दे सकता है इसके माध्यम से, इसलिए बनवाया, ना तो इसकी कोई आवश्यकता नहीं थी। अब जो ऐसा हाहाकार मचा हुआ वर्तमान में, एक माया के अतिरिक्त किसी को भी दूसरी वस्तु दिखाई नहीं देती। भगवान भी भूल भाल गए। दो नंबर से मिलो चाहे एक नंबर से मिलो, चोरी से मिलो चाहे डाके से, चाहे मिलावट से, माया माया दिखाई देती है। फिर इस माया की दौड़ में एक दिन ऐसा जुल्म हो जाएगा, हाहाकार मच जाएगी, नैतिकता खत्म होगी, हैं, कोई शर्म लाज रही नहीं। तो पुण्यात्मा ये ऐसे बसा नहीं करते मानव, जिस स्पीड से जिस दिशा में अब चल रहे हैं, यहाँ रहने के लिए और बसने के लिए तो परमात्मा की भक्ति और सतभक्ति, दान धर्म सब बुराई छोड़ के तब हम बस सकते हैं, ना तो आग लग जाएगी थोड़े दिन में। आप देख रहे हो क्या हालत हो रही है, इन राजनेताओं ने देख लो। पुण्यात्माओं, जब आपका यह बात समझ में आ जाएगी, आप इन राजनेताओं को तो ऐसा समझोगे जैसे बालक खिलौना तो खेला करें। ये सत्कर मान लेना, जिस दिन आपका यह दास की यो ज्ञान समझ में आ जाएगा। एक एमएलए, एक मंत्री, एक मुख्यमंत्री, एक प्रधानमंत्री, कितने व्यक्तियों, वो कम से एक एमपी जो जीतता है, एक एमपी जो वोट प्राप्त करता है, दस दस बारह बारह लाख, पाँच पाँच लाख से तो विजयी होते हुए, तो टोटल तो उनके पता नहीं कितने लाख वोट होंगे। तो वो कितने व्यक्तियों को सुख दे सकता है, कितनों को नौकरी दे सकता है, विचार करो। वो तो एक क्षेत्र में उसके, उसके अंतर्गत है, फिर मुख्यमंत्री के अंतर्गत पूरा एक स्टेट होता है और स्टेट, स्टेट के अंदर करोड़ों की संख्या में व्यक्ति होते हैं। वो दस बीस हजार को नौकरी भी दे देगा तो बाकी उनको क्या देगा वो? और फिर क्या होगा? अब ठीक है, ये अटपट करके बन जाते हैं एमएलए, एमपी, मंत्री, मुख्यमंत्री, फिर इनके पीछे पीछे फिर पब्लिक, ये दिन में सौ तो बोल रहा झूठ, हाँ भाई तेरा हो जाएगा काम, दे पर्ची बनाए। और कितना करेंगे सारे दिन में, एक का नहीं कर सकते सारा दिन काम ये।
तो कहने का भाव ये है, जब आपको ज्ञान होगा, आप इनके उपग्रह मत बनो, इनके चारों ओर चक्कर मत काटो, आप परमात्मा के उपग्रह बनो। ठीक है, वोट देना है, नेक आदमी दिखे उड़ा वोट दे दो, किसी का बंद कर नहीं बैठना चाहिए प्राणी को। वोट जरूरी देना है क्योंकि हमने एक नेता भी चुनने हैं, लेकिन जब तक धार्मिकता समाज में नहीं पन पाएगी, इतने कोई बन दिए इन मंत्री और मुख्यमंत्री, कोई न्याय नहीं दे सकेगा आपको। न्याय मिलेगा जो भगवान से डरने वाला होगा। और रिजाइन लिख के मेज पर धर दिया करेंगे एक दिन, जब मंत्री पद पर विराजमान होंगे, गलत काम नहीं करेंगे और पकड़ तेरा रिजाइन हम चले, तो तब यहाँ नैतिकता उभरेगी। अरे भी ये कुर्सी के चपक के बैठ गए, चाहे कुछ भी करना पड़ो इन्हें, चाहे मानस मरवाने पड़ो, चाहे इन्हें कुछ भी करना पड़ो, अब कुर्सी नहीं छोड़ सकते तो न्याय कर सकते हैं ये। तो पुण्यात्माओं, ये दोष किसी का नहीं, ये दोष अज्ञानता का है। और दास ये चाहता है कि एक बार इनको इस जहर का पता लग जाए जो विष ये खा रहे हैं। दुनिया ने लूट लूट के बैंक इकट्ठे कर लिए, जैसी अफवाहें सुनते हैं ये सच्ची है वो झूठ से वो वो जाने कि दूसरे देशों के बैंकों में भी राजनेताओं ने पैसे ठोक रखे और कल वो मर जाएगा, वो तो गधा बन रहा है, हर बैंक में पैसे कौन प्रयोग करेगा उसके, है ना विष। तो कहने का भाव ये है, ये तो बालक हैं, कति बच्चे नादान, और न बोली बूझ कह दे वो भी थोड़े जो क्या की खातिर लाग रहे हैं। दो रोटी चाहिए एक इंसान को, दो टाइम के टूक मालिक सब न देता है। और एक झोंपड़ी, एक कमरा हो चाहे मकान चाहे बीस कमरे की कोठी हो, उसमें एक कमरे में एक चारपाई पर सोता है इंसान। और जब तक आत्मिक शांति नहीं है तो बाढ़ में जाओ वह कोठी, वो कोठी भी नरक दिखाई देगी उसको। तो सबसे पहले आत्मिक शांति हो, भगवान का साथ हो, तो फिर कितना फिर वो आदर रखेगा मालिक आगे से आगे। तो दास जो आपको समझाना चाहता है, दास को आप इस बात से परिचित कराना चाहता है कि ये जहर नहीं खाना, रिश्वत नहीं लेना और भाई दहेज नहीं लेना, ये आपके ऊपर संस्कार जुड़ते रहते हैं। यदि आपने यहाँ से पीछा छुटवाना है तो आपने समाज भी स्वच्छ बनाना पड़ेगा, और ये ज्ञान से होगा, वैसे तो हो नहीं सकता। कहने तो शिक्षा देने वाले पता नहीं कितने जा लिए, और ये तो ऐसे शिक्षा देने वाले हैं। कहते हैं एक व्यक्ति भाषण दे रहा था कि बैंगन नहीं खाना चाहिए, बैंगन में ये अवगुण होते हैं, ये अवगुण होते हैं।
और घर पे उसकी पत्नी ने बैंगने ले रखे थे उस दिन, वो फेंक दिए बाहर ठा के, उसका सत्संग सुन के। घर पर आया ने बोला सब्जी नहीं बनाई, एक बैंगन ला रही थी, आपने न्यू कहा था बैंगना बहुत खराब होते हैं तो खाने नहीं चाहिए, मैंने फेंक दिया। तो न्यू कहे तो लोगों के लिए बतान बतान गए थे, तो ने गलत करा फेंक दिए। तो कहने का भाव ये है कि ऐसे वक्ताओं का असर जनता पे होया नहीं करे, वो बकवाद करें, जैसा भी माहौल देखें उसी ये बात कर दें, क्योंकि उन्हें तो अपनी जो है ना माया इकट्ठा करने का साधन बना रहे, चाहे संत हैं चाहे कोई राजनेता है, उनका इतना ही उद्देश्य रह गया। लेकिन कोई भी जिस मार्ग पर आप लगे हो, जैसे कोई मंत्री है या कोई, कोई भी पोस्ट प्राप्त है या कोई संस्कार है, वो भगवान ने जितना लिख रखा ना उससे ज़्यादा आप प्राप्त नहीं कर सकते, चाहे कितने सतर्कता बरत लियो। और भगवान शरण में आ जाते हो ना, भाग में होगा तो भी लिख देगा यो कबीर, भगवान के पास तो पूरी शक्ति है। और पुण्यात्माओं, नागरिक नेक बनने पड़ेगा हमने सबने। सबसे पहले शराब छोड़े, मांस और तम्बाकू का प्रयोग त्याग दे। एक व्यक्ति शराब पीने वाला कम से कम अगर एक दिन भी महीने में पीवे, हफ्ते में, तो सहमत पाँच सौ चार सौ की शराब तो खराब कर ही देता है, बल्कि ज़्यादा की बेशक बहुत महंगी हो रही होगी। और चार सौ पाँच सौ रुपये तो बीड़ी पीने वाला बर्बाद कर देता है, बीड़ी। तो ये सारी बुराई छोड़ के परमात्मा की भक्ति करेंगे। एक तो वातावरण दूषित नहीं होता, जैसे एक सारा भारतवर्ष में बीस प्रतिशत व्यक्ति मुश्किल से बचे होंगे जो तम्बाकू सेवन नहीं करते, सिगरेट बीड़ी हुक्का। तो ये सब हुक्का बीड़ी पीते हैं तो वातावरण में कितना प्रदूषण हो रहा है। मेरे ख्याल में बीस फैक्ट्री ला दे उन ना हो इतना जितना इन तम्बाकू के ठूठे मारणियाँ तो है। तो ये एक तो वातावरण शुद्ध होगा, हमारे शरीर के अंदर भी तम्बाकू बहुत हानि करता है। तम्बाकू सबसे ज़्यादा अपराध माना गया है भक्ति मार्ग में। और मांस तो आपने पता ही है, दूसरे का गल काट के खावे तो अपने बच्चों को काट के देखे कैसा लगे। इसी प्रकार शराब पीना तो महापाप है, क्योंकि शराब पी के इंसान राक्षस शैतान बन जाता है, अपने और पराये का उसको ध्यान नहीं रहता के कर डाले। तो हम आते हैं अपने उसी प्रसंग पर कि परमात्मा की भक्ति करनी चाहिए। भक्ति के लिए पूर्ण गुरु की आवश्यकता हो, और पूरा गुरु इस विश्व में पुण्यात्माओं आज के समय में कोई नहीं इस दास के अतिरिक्त। आपको चाहे समझ में आओ।
ये आपका सौभाग्य और दुर्भाग्य साथ रहेगा। आपको कब ये बात विश्वास में आवेगी जो दास बोल रहा है। और जब तक पूरा गुरु नहीं मिला मोक्ष हो नहीं सकता। और जो प्रसंग चल रहा था कि एक हरि के नाम बिना ये राजा सब हो, माटी लदे कुम्हार के फिर घास ना नीरे कोई, घास ना डाले कोई। परमात्मा कहते हैं जब राजा भी गधा बनेगा बिना भक्ति के, तो आप अपने सतर्क सोच लियो आपकी की औकात, आपका की ना बनेगा। दूसरा फिर क्या बताते हैं, गुरु के बिना, गुरु बिन माला फेरते, गुरु बिन देते दान, गुरु बिन दोनों निष्फल हैं, चाहे पूछो वेद पुराण। फिर क्या बताते हैं परमात्मा कि तुम राम और कृष्ण से ऊपर किसी को नहीं मानते। राम कृष्ण से कौन बड़ो, उन्हों भी गुरु कीन, तीन लोक के वेधनी, गुरु आगे अधीन। परमात्मा कहते हैं राम कृष्ण से कौन बड़ा, आप जी श्री राम और श्री कृष्ण से ऊपर किसी ने नहीं मानते, और उन्होंने भी गुरु बनाए। तीन लोक के वो धनी, तीन लोक के मालिक, पृथ्वी लोक, नीचे पाताल लोक और ऊपर स्वर्ग लोक। इन तीनों लोकों के ऊपर इन ब्रह्मा विष्णु महेश जी का आधिपत्य है, जैसे विभागीय मंत्री होते हैं। रजोगुण विभाग के ब्रह्मा जी, सतोगुण विभाग के विष्णु जी और तमोगुण विभाग के भगवान शंकर जी। ये एक एक विभागीय मंत्री हैं और इन तीनों लोक के ये धनी हैं। तो परमात्मा कहते हैं राम कृष्ण से कौन बड़ो, उन्हों भी गुरु कीन, और तीन लोक के वो धनी भाई गुरु आगे अधीन। क्योंकि गुरु जी गुरु धारण करने के उपरांत फिर गुरु जी के साथ कैसा व्यवहार हो उसके विषय में परमात्मा ने बताया है। गुरु गोविंद दोनों खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु अपना जिन गोविंद दियो मिलाए। क्या बताते हैं परमात्मा कि गुरु गोविंद दोनों खड़े किसके लागू पाए, और बलिहारी गुरु अपना जिन गोविंद दियो मिलाए। फिर क्या बताते हैं, गुरु मानुष कर जानते ते नर कहिए अंध, महादुखी संसार में आगे काल के फंद। क्या बताते हैं कि यदि गुरु जी को आप एज ए मैन ट्रीट करते हो तो कहते हैं आपकी भक्ति सफल नहीं हो सकती। जैसे कई भक्त यहाँ इंटरव्यू में भी पूछते हैं कि भाई आप क्या अपने गुरुजी के को भगवान मानते हो? तो पुण्यात्माओं, दास को अपनी स्थिति का पता है, दास एक जीव है, भगवान नहीं है। लेकिन ये दास उस परम पिता समर्थ का प्रतिनिधि है। तो आप जी ने तो इस दास को एज ए गुरु ट्रीट करना पड़ेगा ना, आपकी यह समस्या हल हो नहीं सकती। जैसे एक मैथमेटिक्स के अंदर एक ऋण का प्रश्न आता था, आता है जो ब्याज का, उसके अंदर मूलधन ज्ञात करना होता है, मूलधन। तो उसके लिए पहले सपोज करना पड़ता है, मान ले मूलधन सौ रुपये, वो सौ रुपये मूलधन नहीं होता, होता तो रुपये ही है, थोड़ी राशि होती है, लेकिन वास्तव मूलधन तो करोड़ों में अरबों में होता है। तो वो अरबों और करोड़ों वाला मूलधन आपको प्राप्त नहीं हो सकता जब तक आप सौ रुपये मूलधन नहीं मान कर चलोगे। तो सौ रुपये मूलधन मानना पड़ेगा। मान लीजिए मूलधन सौ रुपये, फिर उससे वो दर निकल आती है, उसके बाद फिर उनको मल्टीप्लाई करके फिर वो मूलधन प्राप्त किया जाता है। तो इसी प्रकार इस दास को यानी गुरु जी को आपने एज ए गॉड ट्रीट करना पड़ेगा, जिससे आपकी रिहर्सल बनेगी, आपका अभ्यास बनेगा। जैसे बच्चे मिलिट्री में भर्ती होते हैं, सेलेक्ट होते हैं, तो उनको युद्ध से पहले युद्ध करने की सारी ट्रेनिंग दी जाती है। ऐसे गुट ऐसे भी चलाया जाता है, ऊंचे ऊंचे से कुछ जंप कराया जाता है, खूब उछाल कूद कराई जाती है, रस्सों पर चढ़ाया जाता है, ऊंचे से ऊंचे से जल में छलांग लगवाई जाती है और युद्ध की रिहर्सल की कराई जाती है। सामने किसी दीवार या मिट्टी के कट्टे रख के, मिट्टी भर के बारदानों में, और उनसे फायरिंग करवाई जाती है, ताकि वो उस समय अपने वो पहले किया हुआ अभ्यास उनका काम आवे। और पहले ना कर रखा हो, बकवाद कर रखी हो और युद्ध में जाके खड़ा हो जाए, वहाँ क्या करेगा वो? दो मिनट में फेल होएगा ना सारे काम का। तो इसी प्रकार यहाँ आप जी ने इस दास को एज ए गुरु ट्रीट करके अपनी रिहर्सल करनी पड़ेगी, क्योंकि जब आप यहाँ से जाओगे शरीर छोड़ के, तो इस दास के रूप में परमात्मा मिलेंगे।
और वहाँ तो वहाँ जैसा आपका भाव यहाँ है वही वैसा ट्रीट वहाँ करोगे। मन में दोष रखोगे, किसी प्रकार का अटपट सोचोगे, गुरु, क्योंकि गुरु जी के अंदर दोष देखना तो आप भगवान में दोष देखते हो, तो वो दोष फिर आप वहाँ भी देखोगे, और वहाँ दोष आपके अंदर नहीं आपके बाहर दिखाई देंगे। वहाँ बताने की जरूरत ना पड़े, आपने इतना शर्मिंदा होना पड़ेगा और आपको वहाँ से रिजेक्ट कर दिया जाएगा, भाग यहाँ से। तो यहाँ परमात्मा कहते हैं गुरु मानुष कर जानते ते नर कहिए अंध, और फिर वो दुखी संसार में आगे काल के फंद।